उत्तर प्रदेश की राजधानी से MLC चुनाव से संबंधित एक बड़ी खबर सामने आ रही है। नमस्कार, मैं अमित और आप देख रहे हैं हंगामा टाइम्स। आपको बता दें 11 सीटों पर चुनाव में कई सीटों का नतीजा आ चुका है, कई सीटों पर मतगणना अभी भी जारी है। लखनऊ शिक्षक खंड चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी उमेश द्विवेदी ने जीत हासिल की, जिनसे हंगामा टाइम्स न्यूज के लखनऊ ब्यूरो चीफ विक्रम कश्यप ने खास बातचीत की। उमेश द्विवेदी ने विपक्ष के लिए दिया है बड़ा बयान। आइए डालते हैं लखनऊ ब्यूरो की एक विशेष रिपोर्ट पर नजर।
शिक्षक खंड चुनाव में जहां बीजेपी को पूर्ण बहुमत मिली, वहीं आपको बताएं कि लखनऊ सीट जिस पर सबकी नज़र थी, बीजेपी समर्थित प्रत्याशी उमेश द्विवेदी ने जीत हासिल की। जानते हैं कि आखिर जो जीत का श्रेय है, जो क्रेडिट है, वो शिक्षकों को देंगे या किस तरह से उन्हें जो समर्थन मिला है और जो वो उनके वादे थे, जिस तरह से उन्हें सम, भरपूर समर्थन शिक्षकों ने दिया, उसके बारे में उमेश जी आखिर किस तरह से देखते हैं, पूर्ण बहुमत मिला, विजय मिली, किस तरह से शिक्षकों को इसका श्रेय देंगे?
हमारी जीत का सारा श्रेय शिक्षकों का है, उनकी मेहनत है, उनका परिश्रम है, जिस तरह से उन्होंने वोटिंग करी है वो धन्यवाद के पात्र हैं। और साथ ही जो शिक्षक महासभा है और भारतीय जनता पार्टी है, उनके एक एक कार्यकर्ता, एक एक उनके पदाधिकारी रात दिन लग करके इस चुनाव को अपने पक्ष में किए। और साथ ही आदरणीय नरेंद्र मोदी जी जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, आदरणीय योगी जी मुख्यमंत्री जी, इनके विचारों से, इनके विचारों में और इनकी जो भावना है, इनके जो कार्य हैं, उससे प्रभावित होकर के आज सारा समाज, चाहे वो शिक्षक हो, चाहे वकील हो, चाहे स्नातक हो, वो बीजेपी से जुड़ रहा है।
बिल्कुल। आखिर उमेश जी बताएं, जो कार्य योजना आपने बनाई थी शिक्षकों के लिए, अब उसको किस तरह से क्रियान्वित करने वाले हैं, किस तरह से उस पर काम करने वाले हैं?
देखिए, इसके पहले हम निर्दलीय MLC थे शिक्षक खंड से, तो शिक्षकों की मांगों के लिए हम सड़कों पर धरना प्रदर्शन करते थे हफ्तों, तो हमारी बात वहाँ पहुँचती थी सरकार तक।
जी जी। बिल्कुल।
सदन में भी हमने उठाए हैं बहुत सारे मामले। अब आगे समय में हमें टेबल टॉक करके माननीय मुख्यमंत्री से, माननीय मुख्यमंत्री जी से, उनके अधिकारियों से बैठ करके उनकी जो ज़रूरी समस्याएं हैं उसको निपटारा करना हमारी प्राथमिकता है।
क्या कहेंगे, जिस तरह से MLC चुनाव में अभी तक राजनीतिक पार्टियों का उस तरह का हस्तक्षेप देखने को नहीं मिला, पहली बार राजनीतिक पार्टियों ने इसमें भरपूर अपना हस्तक्षेप दिखाया और समर्थन दिया, उसके बारे में क्या कहेंगे?
निश्चित तौर पर राजनीतिक पार्टियां इस चुनाव मैदान में आई हैं, उनको अगर इस वर्ग का, शिक्षकों का वोट लेना है तो निश्चित तौर पर शिक्षकों का कल्याण करना पड़ेगा, शिक्षकों की जो समस्याएं हैं उसको सुलझाना पड़ेगा।
स्नातक चुनाव में जिस तरह से विपक्ष ने गंभीर आरोप लगाए हैं कि काउंटिंग में और बैलेट पेपर में कहीं ना कहीं हेरफेर की गई, उसके बारे में जो आरोप लगाएंगे उस पर क्या कहेंगे?
वो सरासर उनका जो है मिथ्या भाषण है।
जी।
जैसे केवल ये कह देना कि उसमें जो भी काउंटिंग हो रही है या जो भी मत पेटियाँ निकल रही हैं, उसमें जो है कहीं न कहीं गड़बड़ हुआ है तो वो आप बताएँ किस पॉइंट पे गड़बड़ हुआ है। अगर आपको कहीं सील टूटी पाई जा रही हो किसी पेटी की या उसमें कम ज़्यादा निकल रहे हो, ऐसी कहीं कोई अभी तक में उन्होंने लिखित शिकायत नहीं करी है और ना कहीं कोई गड़बड़ है।
बिल्कुल।
पूरी तरह से पारदर्शिता है। हम काउंटिंग में थे, एक एक मत जो है सही पाए गए, एक एक बक्से सही पाए गए और फेयर सबके सामने सीसीटीवी कैमरा लगा करके काउंटिंग की जा रही है। तो ये तो जो लोग हारते हैं वो लगाते हैं कि अरे भाई वो तो घपला हो गया और एक घोटाला हो गया और बूथ बदल दिया गया और लूट लिया गया, ये विपक्ष का एक वो रहती है।
बिल्कुल। उमेश जी, शपथ के बाद सबसे पहला मुद्दा कौन सा होगा जो सदन में होगा?
ये मुद्दे हम चूँकि शिक्षक प्रतिनिधि हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि शिक्षकों के मुद्दे ही अहम होंगे।
जी।
तो वित्तविहीन शिक्षकों के मुद्दे हैं, तदर्थ शिक्षकों के मुद्दे हैं, राजकीय के हैं, पुरानी पेंशन है, ये सब मुद्दे हमारे होंगे और इन पे हम वर्क कर रहे हैं।
ठीक है। ठीक है। तो ये थे हमारे साथ उमेश द्विवेदी, जिन्होंने शिक्षक खंड चुनाव में विजय प्राप्त की और बताया कि सदन में पहला मुद्दा शिक्षकों का होगा, जिसको लेकर वो सदन में शिक्षकों की लड़ाई लड़ने वाले हैं। वहीं उन्होंने बताया कि जिस तरह से काउंटिंग को लेकर गंभीर आरोप लगाए गए हैं, ये कहीं ना कहीं बेबुनियाद है। जिस तरह से काउंटिंग दोबारा हुई और कैमरे के सामने हुई। मोहित के साथ मैं विक्रम आपसे इजाजत चाहूँगा।